इस क्लास में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Judiciary में जब आप लोग अपने मेंस में अपने आंसर को लिखकर आते हैं तो आपसे एग्जामिनर की क्या उम्मीद होती है, एग्जामिनर एक्चुअल में आपसे चाहता क्या है कि आप अपने आंसर में क्या लिखो। तो इस चीज के बारे में मैं आज आप लोगों के साथ बात करने वाला, आप लोगों से डिटेल डिस्कशन करूंगा आंसर राइटिंग पर। फिर से मैं कहता हूं, आप लोग मेंस के आंसर के लिए सबसे ज्यादा परेशान रहते हैं, क्या लिखा जाए क्या ना लिखा जाए, इतना बहुत सारा कंटेंट है, क्वेश्चन के हिसाब से आंसर कैसे लिखा जाए। तो ये सारी चीजें आप लोगों को हम यहां डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप Judiciary में देखेंगे तो बेसिक क्वेश्चंस देख लीजिए जो आप लोगों से पूछे जाते हैं। बेसिक क्वेश्चन, भाई क्वेश्चन एक तो होता है जनरल क्वेश्चन, जैसे कि आप लोगों से स्ट्रेट क्वेश्चन पूछ लिया व्हाट इज आईपीसी। सपोज करो ये क्वेश्चन पूछ लिया आप लोगों से व्हाट इज आईपीसी, या फिर आप लोगों से क्वेश्चन पूछ लिया व्हाट इज थेफ्ट। ये क्वेश्चन जो है वो कैसे कैटेगरी के क्वेश्चन कहलाते हैं, ये कहलाते हैं स्ट्रेट क्वेश्चन। कोई घुमा फिरा के बात नहीं है, सीधा सीधा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कहलाता है स्ट्रेट क्वेश्चन। इसके बाद दूसरी कैटेगरी का क्वेश्चन आता है, ये पहली कैटेगरी, फिर उसके बाद एक दूसरी कैटेगरी का क्वेश्चन आता है जहां आप लोगों से दो चीजों के बीच में डिफरेंस पूछ लिया जाता है। भाई डिफरेंस बता दो थेफ्ट के बीच में और क्रिमिनल मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉपर्टी के बीच में, या फिर रॉबरी के बीच में। भाई ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं, डिफरेंस बेस्ड क्वेश्चन। इसके साथ आप लोगों से एक तीसरे टाइप का क्वेश्चन भी पूछा जाता है जहां आप लोगों से एक स्टेटमेंट दे दिया जाता है। जैसे कि सपोज करो आप लोगों को कोई मैक्सिम दे दी, कोई मैक्सिम दे दी, इस पर आप लोगों से पूछ लिया भाई इस पर कमेंट कीजिए, या फिर आप लोगों से कह दिया इस पर एक्सप्लेन कीजिए, या फिर इस पर डिस्कस कीजिए। ये आप लोगों से क्वेश्चन पूछ लिया। इसके बाद एक फोर्थ कैटेगरी का भी क्वेश्चन होता है जिसे हम बोलते हैं Applied Question, जहां आप लोगों से एक प्रैक्टिकल सिचुएशन दे दी जाती है और प्रैक्टिकल सिचुएशन देने के बाद आपसे वो कहता है कि इस केस लॉ को या फिर इस क्वेश्चन को डिसाइड कीजिए। तो ये कुछ क्वेश्चन के पैटर्न हैं जो आप लोगों से यहां पूछा जाता है। सोनाली का क्वेश्चन है भाई रीजनिंग वाले क्वेश्चन, भाई रीजनिंग वाले नहीं होते, वो Applied Question कहलाते हैं। यानी कि आपसे एग्जामिनर उम्मीद करता है कि आपको लॉ तो पता है, अब इसे अप्लाई करके बताओ, तुम्हारी समझ में ये देखना चाहता हूं। उस केस में भी आपका आंसर लिखने का पैटर्न बिल्कुल अलग होगा, बिल्कुल अलग। सर वहां पहले क्या लिखते हैं, एंड में क्या लिखते हैं, उस केस में Applied Question में इशू फ्रेमिंग और दो कंक्लूजन आते हैं।
वहाँ सबसे पहले इंट्रो की एक लाइन और फिर उसके बाद लॉ ही आएगा। भाई अप्लाइड क्वेश्चन को करने का तरीका क्या है? भाई अगर अप्लाइड क्वेश्चन को आप सॉल्व करना चाहते हैं तो इसका तरीका क्या है? अप्लाइड में सबसे पहले आपने एक इंट्रो लिखा, इंट्रो के बाद आपने लॉ लिखा, लॉ लिखने के बाद आपने क्वेश्चन से इशू फ्रेम किए, क्वेश्चन से इशू फ्रेम किए, फिर उसके बाद आपने लॉ को, लॉ को ये जो क्वेश्चन फ्रेम है, ये जो क्वेश्चन फ्रेम है इसके साथ अप्लाई करा, इसके साथ अप्लाई किया, और उसके बाद आपने इसके सपोर्ट में एक केस लॉ लिखा, एक सपोर्टिंग केस लॉ लिखोगे आप। बिना इसके अप्लाइड क्वेश्चन कभी भी कंप्लीट नहीं होता। फिर उसके बाद आप एक जनरल कंक्लूजन लिखोगे। जनरल कंक्लूजन, भाई जनरल कंक्लूजन होगा कि जो लॉ और इसकी एप्लीकेबिलिटी के बाद आया, उसके बाद आएगा issue wise conclusion. Issue wise conclusion यानी कि आपने उस अप्लाइड क्वेश्चन में कितने लॉ पॉइंट के इशू बनाए हैं, तो ऐसे करके इसे वन और टू और थ्री जितने आपने इशू बनाए उसके बेसिस पर उसे सॉल्व करना होता है। ये होता है अप्लाइड वे में आंसर लिखने का तरीका।